आजाओ भाईया आजाओ यार तुम्हारे दिमाग में एक चीद चल रहा होगा कि यार कोरोना तो बहुत कम हो गया फिर भी तुम्हारा इसकूल नहीं खुल रहा है इसका कारण क्या हो सकता है देखो भाई कोरोना का फ़स्ट वेब के बाद कोरोना कम हो गया था उस समय पूर का थार्ड वेब भी आ जाएगा इसलिए सरकार इसको ध्यान में रखते हुए अभी इसकूल को नहीं खोल रही है समझ गए ना चलो तब भाई हम लोग इसकूल नहीं खुले तो क्या दिकत है ओनलाइन इस्टेडी कर सकते हैं आज हमें क्या टोपी को पढ़ना है हमें जिस ट लोग जानेंगे टैंसन मतलो आज हम लोग जानेंगे कि जर्मणी और विटली कैसे बश्य बना सबसे पहले जर्मणी के बात कर लेते हैं यार भाई जर्मणी का नाम लेते हैं यादा आरह है ना हाँ भैया 1848 में middle class के लोग जर्मानी को constitutional मुनार्की बनाना चाहते थे लेकिन यार राजा ने वो constitution स्विकार नहीं किया वो constitution को reject कर दिया इसका पिछले पार्ट में ही तो यार बताया था भैया तुम्हें तो पता ही है कि 1848 के पहले middle class के लोग nationalist movement में support करते थे मतलब देश को एक बनाना चाहते थे constitution सब चाहते थे लेकिन यार इसके बाद ऐसा कुछ हुआ ना कि conservatives लोग मतलब राजा लोग ही देश को nation state बनाने के लिए support करने लगे nationalist लोग जो करते थे ना वो अब conservatives लोग करने लगे जार जोगडा लोग करने लगे इसी तरीके से उन्होंने जर्मनी और इटली को एक देश बना डाला भाई यहां पर मैं फ्रांस बना देता हूँ और उसके भगल में यह जर्मनी है जर्मनी अभी अलग-अलग state में बटा हुआ है और यह प्रसिया है है ना? तुम्हें पता होगा कि जर्मनी को अभी प्रसिया ही रूल कर रहा है प्रसिया के राजा के अंदर में अभी जर्मनी है तो राजा बोलता है कि जर्मनी का ये हाल देखा नहीं जाता जर्मनी को अब एक कर देना चाहिए ऐसा कहके वह सोचा और ये काम उसने अपना एक चीप मिनिस्टर को सौप दिया उसको बोला कि जर्मनी को तुम्हें आजाद करवाना है जर्मनी को एक देश बनाना है ऐसा कहके वह चीप मिनिस्टर का नाम भी तुम सुन लो उस चीप मिनिस्टर का नाम है ओटो वण बिसमार्क आई इंडिया का आदमी रहता तो इंडिया जैसा नाम रहता दूसरा देश का आदमी का नामे याद करने मनने करता है क्या करोगे पढ़ लो यार जर्मनी का आसपास का बड़ा बड़ा देश जर्मनी का कुछ-कुछ पार्ट को कबजा कर लिया था जैसे कि फ्रांस कुछ पार्ट को कबजा कर लिया था उसके बाद अश्ट्रिया कुछ पार्ट को कबजा कर लिया था, डेन्मार्क कुछ पार्ट को कबजा कर लिया था, तो टोटल तीन देश जर्मनी के कुछ-कुछ पार्ट को कबजा किया था, बाकी तो परसिया के अंडर में ही जर्मनी था, तो ये तीन देश से जर्मनी को लड़ाई लड़ने के लिए फ्रांस से लड़ा अस्ट्रिया से लड़ा और डेन्मार्क से लड़ा तीनों से लड़के जर्मनी का अपना जमीन वापस ले लिया लेकिन भाई उसको अपना जमीन वापस लाते-लाते साथ साल लग गया मतलब फ्रांस अस्ट्रिया डेन्मार्क तीनों से लड़के जितने में 7 साल लग गया, अच्छा कोई बात ने कितनों देर लगा, आखिर वापस जर्मनी आ गया ना, हाँ आ गया, अब क्या करेंगे, यह जमीन को बैठ के आरती उतारेंगे, कि क्या करेंगे, भाई इतना मेहनत से वे लोग, जमीन को वापस लाएं, तो उसको आरती उतारेंगे, नहीं भाई नहीं, 18 जनवरी 1871, इस दिन, पैलस ओफ भरसाइल में, फ्रांस में है ना, पैलस ओफ भरसाइल, तो वहाँ एक एसेमली बैठाया गया, उसमें कौन-कौन आये थे, जर्मनी के राजकुमार, जर्मनी का राजा का बेटा, उसके ब तो जर्मनी को आजात कराया, तो वो नहीं आएगा, तो यार, उस दिन, 18 जनवरी 1971 को, कैसर विल्यम वन को जर्मनी का राजा बना दिया गया, भाई, कैसर विल्यम वन प्रसिया के थे न, भाई, जब ये जर्मनी का राजा बना न, तो प्रसिया में जो-जो चीज किया था वो सारा चीज जर्मानी में भी करने लगा, जो जो चीज मतलब प्रसिया को जैसे modernize किया था, उसी तरीके से जर्मानी को भी modernize किया, currency, banking, legal and judicial system, ये सब लाया, देख रहा है ने यार, legal and judicial system, इसी से पता चल रहा है, कि लोगों को अधिकार मिलना चालू हो गया है, तो यार इस तरीके से जर्मानी एक nation state बन गया, अब हम लोग जानेंगे कि इटली nation state कैसे बना, जर्मानी का तो कल्यान हो गया, लेकिन अब इटली कैसे कल्यान हुआ, उसको भी हम लोग अभी जानेंगे, देखो यार, देखो भाया, पहले इटली ना, साथ state में बटा हुआ साथ भाग में बटा हुए था, एक, दो, तीन, चर, पाँच, साथ, तो इटली का उपर वाला भाग, अस्ट्रियन हैंसबर्ग राजा के अंडर में था, मतलब अस्ट्रिया और हैंसबर्ग वाले राजा के अंडर था, और इटली के बीच वाले भाग में पोप रूल करते पोप लोग और इटली के नीचे वला भाग और उसके बगल वला एगो तो इसमें बर्बन किंग रूल करते थे बर्बन किंग फ्रांस वाला नहीं यार नहीं बर्बन किंग ओफ इस्पैन का बर्बन किंग रूल करते थे और यह जो अभी मैं गोल-गोल किया ना इस रीजन का जो है ना यार, नीचेवला भाग, इसको टू सिसलीज किंगडम भी बोला जाता था, जो कि नीचेवला भाग में दो गोई सा निकलल था, तो भाई, इटली को एक नेशन इस्टेट बनाने के लिए किनका किनका योगदान था, उसको मैं सबसे पहले बताता हूँ, तो इटली को एक नेशन इस्टेट बनाने के लिए, जिस सिप्पी मजीनी, ये भी इटली को एक नेशन इस्टेट बनाने के लिए पूरा ट्राइ किये थे, भाई, कुछ दिन पहले मैं तुम्हें बताया था, कि इन्होंने यंग इटली नाम का एक सिग्रेट सोसाइटी बनाये थे, और एक बार ये revolution करने का भी पूरा ट्राई किये थे, revolution करके पूरा इटली को बाहर वाले लोगों किसे आजात करूआना चाहते थे, लेकिन यार ये फेल हो गए और इनको देश के बाहर भेज दिया गया, sent to exile पताया था ना मैं, लेकिन फिर भी यार इनका कोशिश तो रहा न आखिर किये न, सेकेंड आदमी का नाम है, केमिलो के वर्ट, यार ये cm है न, इसका राजा कोई और है, ये cm है, तो इसका भी बहुत बड़ा योगदान था, इटली को एक नेशन इस्टेट बनाने के लिए, यार इसका राजा का नाम था, किंग भिक्टर इमेनुल 2, ये इ C का राजा थे, किंग भिक्टर इमेनुल 2, तो यही राजा सोचे कि इटली को आजात कराना है, और इटली को एक नेशन इस्टेट बनाना है, एक ही देश बनाना है, और ये काम अपने cm, केमिलो के वियोर को दे दिये, भाई, जब पूरा इटली इनकी अंदर में हो फैदा को भी आदमी देखता है, लेकिन अपना कर्तब ये को भी देखता है, अच्छा क्या होता है, आप देखते हैं, भाई, ये जो केमिलो के वियोर थे न, ये कोई रिवोल्यूशनरी जैसा आदमी नहीं थे, बस, इनको अपने राजा के दोवारा आदेश मिला है, उसक इसके साथ मिलके इटली का उपर वाला भाग आजाद करवा सकता है, फ्रांस का आर्मी और इसका आर्मी दोनों एक साथ मिल जाए, तो इटली का उपर वाला भाग तो आजाद ही करवा सकता है, तो दोनों आर्मी मिल गए, और भाई, फाइनली, ये लोग 1859 में इटली को अ तो भाया देखो इसका CM कितना काम का आदमी था अच्छा अगला आदमी जो कि इटली को एक नेशन इस्टेट बनाने के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया था उस आदमी का नाम था जिससे पे Gary Weldy यार ये जिससे पी मजीनी नहीं है ये Gary Weldy है इनका आहम भूमिका था भा यांग इटली में सामिल हो गएं कौन सामिल हुएं जिससे पे Gary Weldy ये भी रिभॉल्ट इसनरी किसम का आदमी थे ये भी चाहते थे कि इटली एक नेशन इस्टेट बन जाए तो भाई ये इटली के साउथ पार्ट में गएं साउथ पार्ट में गएं और किसान को अपने ये रिभॉल्ट मतलब रिभॉल्यूसन होता है अचा इटली का नोर्थ पार्ट भी आजाद हो गया साउथ पार्ट भी आजाद हो गया नोर्थ साउथ दोनों पार्ट अब इटली का अपना हो गया इटली का अपना राजा के अंडर में हो गया अब बीच में पोप लोग बचे हैं तो भाई पोप लोग भी सोचने लगे कि ये लोग उपर भी अपने अंडर में ले लिए नीचे भी अपने अंडर में ले लिए अब तो हमारा ही नमबर है हम लोग को ही लड़के जीत लेंगे अगर ये लोग लड़के हमसे ये राज्य लेंगे तो हमारा कोई इज एपना पावर कम कर दिये और राजा को दे दिये कि चाहूं बाई यह बीच वाला पार्ट जो पोप लोग कबजा किये थे ना वो तो बाद में सामिल किये राजा उपर और नीचे को जीतने के बाद रुकने वाला थोड़े ना है अपने आपको इटली का समराट गोसित कर दि पास में पूरा इटली में मिल गिया था तो फाइनली इटली एक नेशन इस्टेट बन गया था बाई एक चीज मैं तुम्हें बताना चाहता हूं जब जिससे पे गैरी बल्ती के साथ जो किसान लोग राजा के विरुद रिवोल्यूशन कर रहे थे ना तो उस समाए एक ना लगा रहे थे ला तालिया उसका मतलब इन लोगों को पते नहीं था इनको लग रहा था इन लोगों को लग रहा था कि ये विक्टर इमेनुवल टू का वाइप का नाम होगा तो भाई आज के लिए तो बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में